नमस्कार, आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं किशोर किशोरी सशक्तिकरण गतिविधियों के बारे में। शुरुआत करेंगे हम मीना राजू एवं गार्गी मंच एवं अध्यापिका मंच के साथ में। उसके पश्चात हम बात करेंगे किशोरी मेला के बारे में और अंत में हम बात करेंगे सुरक्षित विद्यालय चाइल्ड राइट क्लब के बारे में। तो चलिए आइए शुरू करते हैं मीना राजू गार्गी मंच के साथ में। तो जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारे समस्त राजकीय उच्च प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक के बालक और बालिकाएं हमारे इस मीना राजू गार्गी मंच के सदस्य बन सकते हैं। साथ ही में इस मंच पर जेंडर समानता बढ़ाने एवं जीवन कौशल का विकास करने के लिए मीना राजू मंच का एवं गार्गी मंच का पुनर्गठन किया गया है तथा इसमें जितनी भी प्रस्तावित गतिविधियां हैं उनका संचालन किया जाएगा। आइए जानते हैं कि हमारा जो मीना राजू और गार्गी मंच है इनके सदस्य कौन-कौन होंगे। मीना राजू मंच के लिए जितने भी कक्षा छठी से आठवीं के लेकर समस्त बालक बालिकाएं मीना राजू मंच के सदस्य होंगे तथा गार्गी मंच के लिए कक्षा नवीं से लेकर बारहवीं के समस्त बालक बालिकाएं गार्गी मंच के सदस्य होंगे। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि कैसे हमारे मीना राजू मंच एवं गार्गी मंच की गतिविधियों के संचालन के लिए तथा फैसिलिटेशन के लिए कक्षावार प्रेरकों का गठन किया जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ इस टेबल में देख सकते हैं, मीना राजू मंच के लिए कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं से हर कक्षा से तीन-तीन बालिकाएं ली जाएंगी, मतलब कि कुल मिलाकर नौ बालिकाएं ली जाएंगी। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर बालकों की, तो हर कक्षा से छठी, सातवीं और आठवीं से दो-दो बालक लिए जाएंगे, कुल मिलाकर छह बालक लिए जाएंगे। और अगर हम कुल सदस्यों की संख्या देखें तो पंद्रह सदस्य हमारे मीना राजू मंच में होंगे। बात करें अगर यहाँ पर गार्गी मंच के बारे में, तो कक्षा नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं से प्रत्येक कक्षा से तीन-तीन बालिकाएं चुनी जाएंगी और दो-दो बालक चुने जाएंगे, जो कि कुल मिलाकर हमारे सदस्य की संख्या बीस हो जाएगी। यहाँ पर सदस्यों के लिए कुछ विशेष बातें जानने जैसी हैं, जैसा कि कक्षा पाँच से राजू और मीना मंच के लिए पांच सदस्य और भी लिए जा सकते हैं और गार्गी मंच के लिए कक्षा आठ से तीन बालिकाओं को और भी सम्मिलित किया जा सकता है। अगर उच्च प्राथमिक एवं माध्यमिक कक्षाओं में से एक से अधिक सेक्शन होता है तो जो भी सुगम करता है वो अपने हिसाब से हर सेक्शन से दो से तीन बालिकाओं और बालकों का चयन कर सकते हैं और उनको प्रेरक बना सकते हैं।
उच्च प्राथमिक कक्षाओं के लिए इन मंचों पर मीना की कहानियां एवं जेंडर समानता आधारित सामाजिक परिवर्तन लाने वाली कहानियों को सुनाया जाए। साथ ही में हर कक्षा से दो-दो एंट्रीज ली जाए और उन एंट्रीज को विद्यालय में सभी पठन करें। साथ ही में उनके सुझाव और विचार बोर्ड पर चस्पा किए जाए। अब हम यहाँ पर देखेंगे और बात करेंगे उपस्थिति चार्ट के बारे में कि इन मंचों में कितने बालक और बालिकाएं उपस्थित रहे हैं। तो जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि उपस्थिति चार्ट हर माह प्रत्येक विद्यार्थी की उपस्थिति के आधार पर बनाया जाएगा और पूरे माह तक कक्षा में प्रदर्शित किया जाएगा। यहाँ पे जिन भी बालक बालिकाओं की अटेंडेंस अगर पूर्ण है तो उनको हरा स्टार दिया जाएगा, ग्रीन स्टार दिया जाएगा। जिन भी बालक बालिकाओं की उपस्थिति 75% से अधिक है उनको यहाँ पर पीला स्टार, येलो स्टार दिया जाएगा। जिन भी बालिकाओं की उपस्थिति 60% से अधिक है उनको नीला स्टार दिया जाएगा और जिन बालक बालिकाओं की उपस्थिति यहाँ पर 60% से कम है उनको लाल स्टार दिया जाएगा, रेड स्टार दिया जाएगा। बात करते हैं अगर हम यहाँ बजट विवरण की, तो मीना राजू क्लब की गतिविधियों को के लिए हर विद्यालय को रुपए पाँच सौ की राशि प्रदान की जाएगी। तो आइए एक बार हम यहाँ बात कर लेते हैं हमारे जीवन कौशल सत्रों के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ एक सूची दी गई है जिसमें जीवन कौशल के बारे में बताया गया है तथा ये बताया गया है कि कक्षा 6 से 8 के लिए कितने सूत्र हैं। मीना राजू मंच के लिए 6 थीम है और कुल 12 सत्र हैं। साथ ही में कक्षा नवीं से 12वीं के लिए गार्गी मंच के लिए 5 थीम है और 12 सत्र हैं। नोट करे जाने वाली बात यहाँ ये है कि मीना राजू के जीवन की जीवन कौशल आधारित कहानियां यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से सभी विद्यार्थियों को दिखाए जा सकते हैं। आइए बात करते हैं हम अध्यापिका मंच के बारे में। तो जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले प्रायोरिटी पे ये बात होनी चाहिए कि हर स्तर से शिक्षण करने वाली सारी अध्यापिकाओं को अध्यापिका मंच में सम्मिलित किया जाए। अध्यापिका मंच का पुनर्गठन इसलिए किया गया है ताकि बालिकाओं का ठहराव आ सके, साथ ही में शिक्षा पूर्णता में उनकी सक्रिय सहभागिता को प्रोत्साहित किया जा सके। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं, यहाँ एक सूची दी गई है अध्यापिका मंच के सदस्यों के बारे में। तो जैसा हम देख सकते हैं, प्राथमिक कक्षा से 30 अध्यापिकाएं इस मंच में सम्मिलित होंगी, उच्च प्राथमिक कक्षा से 30 अध्यापिकाएं, साथ ही में उच्च माध्यमिक से 30 शिक्षिकाएं सम्मिलित की जाएंगी हमारे अध्यापिका मंच में। नोट करने वाली बात यह है कि सभी पीईईओ क्लस्टर से सभी स्तर से प्रतिनिधित्व होना चाहिए। तो ये था हमारा अध्यापिका मंच। तो आइए अब हम बात करते हैं सुरक्षित विद्यालय वातावरण निर्माण के बारे में। तो जैसा कि हम जानते हैं, हमारा national commission protection of child rights के सुरक्षा स्कूल कार्यक्रम 4 स्तंभों पर निर्धारित है।
एक है हमारा आपदा जोखिम में कमी लाना, जो भी डैमेज हो उसमें कमी लाना, हमारा बाल संरक्षण करना, साथ ही में स्वास्थ्य एवं स्वच्छता है तीसरा थम, पर्यावरण और मनोसामाजिक पहलू को सक्षम करना। अब हम यहाँ देखेंगे कि चाइल्ड राइट क्लब के अंतर्गत विद्यालयों में बच्चों को बाल अधिकारों के प्रति जागरूक बनाया जाएगा, साथ ही में उनको सामाजिक मूल्यों से अवगत भी कराया जाएगा तथा सामाजिक गतिविधियों में सम्मिलित होने के लिए उनको प्रोत्साहित भी किया जाएगा। समाज में बदलाव लाने के लिए चेंज मेकर प्रेरकों का चयन भी किया जाएगा, जो कि उम्र तथा कक्षा के अनुसार होगा। उम्र की अगर हम यहाँ बात करते हैं तो 9 से 10 वर्षीय, 11 से 13, 14 से 15 तथा 16 से 17 वर्षीय बच्चों का चयन किया जा सकेगा। अगर चयन हम कक्षा के अनुरूप करें तो यहाँ पर चौथी से पांचवी, छठी से आठवीं, नवीं से दसवीं तथा ग्यारहवीं से बारहवीं के बच्चों का चयन किया जा सकेगा। बच्चों का चयन करके एक 25 सदस्यीय चाइल्ड राइट क्लब का गठन भी किया जाएगा। ध्यान रखें कि बच्चों के चयन में धर्म, जाति, लिंग तथा विकलांगता के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव ना हो। क्लब में सम्मिलित सभी बच्चों का कार्यकाल अधिकतम तीन वर्ष का रह सकेगा। आगे हम यहाँ बात करते हैं कि हर स्कूल को, प्रति स्कूल को चाइल्ड राइट क्लब के लिए पंद्रह सौ रुपए दिए जाते हैं, जिसमें से पाँच सौ रुपए चाइल्ड राइट क्लब के बोर्ड और वॉल पेंटिंग के लिए खर्च किए जा सकते हैं। साथ ही में हजार रुपए चाइल्ड राइट क्लब के मीटिंग के लिए, डॉक्यूमेंटेशन के लिए, एक्सपर्ट ऑनरेरियम और बच्चों के पुरस्कार के लिए खर्च किए जा सकेंगे। यहाँ अगर हम बात करते हैं कि चाइल्ड राइट क्लब की भूमिका विद्यालय के स्तर पर क्या है, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जो भी हमारे प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक हैं, वो विद्यालय में किसी भी कार्यरत मेंटर शिक्षक को या फिर शारीरिक शिक्षक को, जिससे बच्चे अपनी समस्याओं को साझा करने में कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करें और अपनी समस्या बताने में किसी भी प्रकार का संकोच ना करते हो, उन्हें बाल संरक्षण अधिकारी के रूप से नामित करें। उनका यहाँ पर क्या दायित्व रहेगा कि वो चाइल्ड राइट क्लब का संकलन, संकलन करें, बैठकें ऑर्गेनाइज करें तथा पर्यवेक्षण आदि करें। साथ ही में विद्यालय में बाल दुर्व्यवहार की सूचना को इकट्ठा करें और संस्था प्रधान को ऐसी समस्याओं का निराकरण करने में मदद करें। साथ ही में वह ध्यान रखें कि अगर बाल दुर्व्यवहार की कोई भी प्रक्रिया हुई है तो उसकी गोपनीयता को बनाए रखकर उसकी रिपोर्ट करें।
यहाँ पर अब हम देखते हैं कि जो भी संबंधित संस्था है वो किसी काउंसलर को, परामर्शदाता को या फिर एक अनुभवी व्यक्ति को प्रभावी नियुक्त करे जो कि चाइल्ड राइट क्लब की गतिविधियों का संचालन सुनिश्चित कर सके। साथ ही में कोई भी ऐसी स्वयंसेवी संस्थाएँ जो कि क्लब के संचालन में बाल संरक्षण करने वाली हो उनको जोड़ा जा सके। साथ ही में सदस्यों की जानकारी के लिए एक बोर्ड को मुख्य स्थान पर लगवाया जाए। क्लब की बैठकें दो बार होंगी, एक माह के दूसरे शनिवार को और एक माह के चौथे शनिवार को। जो भी बच्चे और शिक्षक बेहतर प्रदर्शन करें उनको संस्था प्रधान और विभाग द्वारा प्रतिवर्ष एक प्रशंसा पत्र से सम्मानित किया जाए, जिसके लिए पाँच सौ रुपये प्रति विद्यालय की दर से राशि का उपयोग किया जा सकेगा। अब हम यहाँ बात करते हैं कि गतिविधियों के दौरान कुछ बाल संरक्षण संबंधित कानूनों के बारे में चर्चा भी की जाए। तो ये कौन से कानून हैं जो कि बाल संरक्षण के बारे में बताते हैं? जैसे कि किशोर न्याय अधिनियम 2015, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012, बाल एवं किशोर अधिनियम 1986, निशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009, बाल विवाह प्रतिरोध अधिनियम 2006, बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005। इन सभी कानूनों के बारे में भी चर्चा की जाए और बच्चों को जागरूक बनाया जाए। यहाँ हम देखेंगे कि चाइल्ड राइट्स क्लब के क्या-क्या कार्य हैं। तो सबसे पहले विद्यालय में एक बाल संरक्षणात्मक वातावरण को तैयार किया जाए। बच्चों को बाल अधिकारों के प्रति तथा उनके कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाया जाए। जो बालक हैं, छात्र हैं, उनमें छात्राओं बालिकाओं के प्रति एक संवेदनशीलता को पैदा करवाया जाए। साथ ही में बच्चों को विभिन्न विषयों पर वैज्ञानिक तर्क आधारित शिक्षण का बढ़ावा दिया जाए। साथ ही में बच्चों को सह शैक्षिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाए, जैसे कि पौधारोपण, पर्यावरण संरक्षण, स्काउट गाइड, एनसीसी, एनएसएस। साथ ही में कन्या भ्रूण हत्या, बाल विवाह और बाल लैंगिक हिंसा, बाल श्रम इत्यादि सामाजिक विषयों के बारे में बच्चों में जागरूकता फैलाई जाए। साथ ही में स्वच्छता, स्वास्थ्य, पोषण, जीवन कौशल के बारे में भी बच्चों को अवगत कराया जाए। साथ ही हमारे सामाजिक मुद्दों पर नारा लेखन, निबंध लेखन प्रतियोगिता आयोजित की जाए। बच्चों के साथ किसी भी प्रकार के दुर्व्यवहार, उत्पीड़न के मामलों की पहचान कर सक्षम स्तर पर अवगत कराया जाए। बाल संरक्षण हेतु स्थापित व्यवस्थाओं, सुरक्षा उपायों और उनसे जुड़े कानून एवं चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 सेवाओं के बारे में उनको अवगत कराया जाए। साथ ही में यहाँ पर पुलिस के साथ संवाद स्थापित करके उनको बच्चों के प्रति और ज्यादा संवेदनशील बनाया जाए। विद्यालय में सुझाव और शिकायत पेटी का स्थापना की जाए और संचालन को सुनिश्चित किया जाए। राष्ट्रीय बालिका दिवस, विश्व बाल आश्रम विरोधी दिवस 12 जून, शिक्षक दिवस 5 सितंबर, बाल दिवस 14 नवंबर, अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस 20 नवंबर जैसे दिवस पर विभिन्न गतिविधियां आयोजित की जाए। सुरक्षित एवं असुरक्षित स्पर्श, गुड एंड बैड टच के बारे में बच्चों को सिखाया जाए, उससे कैसे पहचाना जाए इसके बारे में अवगत कराया जाए। साथ ही में इन सब के बारे में अवगत कराकर हम किसी भी प्रकार के अनुचित एवं अनहोनी घटना से बच सकते हैं और उनका रोकथाम कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक प्रपत्र दिया हुआ है जहाँ पर आप बैठक के विवरण का संधारण कर सकते हैं। यहाँ पर क्रम संख्या से आप बैठक की दिनांक लिख सकते हैं, साथ में उसमें जो भी उपस्थित सदस्य थे क्लब के उनके बारे में लिख सकते हैं और क्लब के सदस्य के अन्य उपस्थित कोई भी प्रतिभागी हो, जैसे कि बीट कांस्टेबल हो, अभिभावक हो, शारीरिक शिक्षक हो, उनके बारे में भी लिख सकते हैं। साथ ही में उस क्लब की मीटिंग में जिन जिन बिंदुओं बिंदुओं पर चर्चा हुई है उनके बारे में भी आप विवरण कर सकते हैं। जो भी कंक्लूजन है, निर्णय लिए गए हैं, उनके बारे में भी आप यहाँ पर इस प्रपत्र में लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर कि विद्यालयों में वार्षिक सेफ्टी ऑडिट कैसे करी जाती है। सबसे पहले इस ऑडिट को करने के लिए एक सिक्स मेंबर्स की टीम बनाई जाएगी, जिसमें कि हमारे विद्यालय के प्रिंसिपल प्रधानाध्यापक होंगे, मेंटर शिक्षक होंगे और एसडीएमसी सदस्य के दो अभिभावक होंगे, साथ ही में दो छात्र होंगे और कुल मिलाकर ये आपकी छह सदस्यीय टीम बन जाएगी जो कि कंप्लीटली गैर वित्तीय है। सेफ्टी ऑडिट सुरक्षा के आयामों और मानदंडों के आधार पर आपके सेफ्टी में जो भी कमियां हैं उनको असेस किया जाए, साथ ही में समय सीमाबद्ध में एक्शन प्लान तैयार किया जाए। जो भी छह सदस्यीय टीम बनी गई है, टीम का गठन हुआ है, उनका पहला ऑडिट, प्रथम ऑडिट माह जुलाई अगस्त में होगा और दूसरा ऑडिट माह मार्च अप्रैल में आयोजित किया जाएगा। अब हम बात करेंगे यहाँ पर हमारे मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम के बारे में। तो शिक्षा प्रक्रिया को अच्छे से चलाने के लिए हमारे शिक्षक हो चाहे हमारे विद्यार्थी हो, दोनों का ही मानसिक स्वास्थ्य सकारात्मक पॉजिटिव होना चाहिए। ऐसा होने के लिए हमारे को जो भी मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक हैं, फैक्टर्स हैं, उनके बारे में चर्चा करनी जानी चाहिए और बच्चों को और शिक्षकों को उनके बारे में जागरूक अवगत कराया जाना चाहिए। विद्यार्थी जो है उनको अपना आत्मबल का प्रयोग सकारात्मक दिशा में करना चाहिए, साथ ही में उनको एक पॉजिटिव थिंकिंग भी रखनी चाहिए। विद्यार्थियों को स्ट्रेस से बचने के लिए विद्यालय प्रशासन की भूमिका महत्वपूर्ण रहेगी। साथ ही में हम यहाँ बात करते हैं आईईसी सामग्री के बारे में। तो यहाँ पर परिषद द्वारा आईईसी सामग्री विषय वस्तु को विद्यालय द्वारा प्रदर्शित किया जाएगा, जिसके लिए पाँच सौ रुपये हर विद्यालय को राशि प्रदान की जाएगी।
फ्लेक्स हो, पोस्टर हो, उनमें जो भी अंकित की जाने वाली विषय वस्तु है उसके रंग, रूप, आकार एवं शब्दों में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया जाएगा। साथ ही में जो भी विवरण अंकित है उसमें विद्यार्थियों की समझ विकसित करने हेतु विद्यालय में चर्चा की जाएगी। 20 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस मनाया जाएगा, साथ ही में उसमें बाल सुरक्षा अधिकार पर चर्चा भी की जाएगी। फ्लेक्स पोस्टर लगाने के लिए विद्यालय परिसर में एक उचित स्थान देखा जाएगा, जहां से चाहे शिक्षक हो चाहे विद्यार्थी हो उसको आते जाते पढ़ सके। यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे को एक यूसी दी गई है। जो भी व्यय विद्यालयों का हुआ है वो इस यूसी में लिखकर अपने ब्लॉक पर भेजे, ब्लॉक यूसी को जिले पर भेजे और जिले उसको परिषद तक भेजे। अब हम बात करेंगे मॉनिटरिंग एवं अभिलेख संधारण के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद के अधिकारियों एवं जिला प्रभारी अधिकारी के माध्यम से कार्यक्रम की मॉनिटरिंग की जाएगी। साथ ही में शाला दर्पण पोर्टल पर प्रत्येक संस्था प्रधान द्वारा सूचनाएं भरी जाएंगी। ब्लॉक स्तरीय प्रशिक्षण संबंधी सूचनाओं के आदान प्रदान, मॉनिटरिंग एवं समस्याओं के निराकरण सीबीओ कार्यालय के माध्यम से किया जाएगा। व्यय राशि की यूसी पत्र निर्धारित प्रपत्र में भिजवाया जाना सुनिश्चित किया जाए। राशि का उपयोग योजना के दिशा निर्देश, एमएचआरडी की गाइडलाइन एवं राजस्थान लोक उपापन में पारदर्शिता अधिनियम 2012 एवं नियम 2013 एवं वित्तीय नियमों की पूर्ण पालना करते हुए विहित प्रक्रिया अनुसार किया जाना सुनिश्चित करें। यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे कुछ अनेक्सर्स अटैच्ड हैं, जो कि पहला अनेक्सर हमारे को बता रहा है स्कूल स्तर पर सुरक्षित सुविधा कैसे अरेंज किया जाए। स्कूल भवनों और सुविधाओं को नियमित रूप से साफ किया जाए, वेंटिलेशन और प्रकाश और पंखा लगाया जाए, सभी छात्रों के बैठने के लिए सुरक्षित डेस्क हो, कुर्सियां हो, ऐसे ही इन कुछ चीजों की सूची दी गई है। अगला अनेक्सर हम देखते हैं जो कि पानी की स्वच्छता एवं स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं के बारे में है। तीसरा हमारा एनेक्सर यहाँ पे स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं के लिए है, जिसमें कि आपको स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए स्कूल स्वास्थ्य विभाग के साथ में समन्वय स्थापित करती है और इसकी आगे सूची दी गई है। अगला अनेक्सर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर स्कूल में सुरक्षित बाहरी वातावरण संबंधित कुछ सूची दी गई है। लिंग अनुकूल वातावरण स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों को सवालों के जवाब देने और पूछने का समान अवसर प्राप्त किया जाए, प्रदान किया जाए। बालिकाओं को शारीरिक खेल एवं अन्य पाठ्येतर गतिविधियों के लिए लड़कों की तरह अवसर दिया जाए, किसी भी प्रकार का भेदभाव ना रखा जाए। स्कूल में जाति, पथ, लिंग और जातीयता के परवाह किए बिना सभी विद्यार्थियों को एक समान उनकी सुरक्षा के लिए शारीरिक क्षमता और समानता आधारित दृष्टिकोण का पालन किया जाता है तथा स्कूल में शिक्षकों अभिभावकों द्वारा विशेष शैक्षणिक जरूरतमंद छात्रों की पहचान की गई हो। अगला अनेक्सर हमारे बात करता है आपदा के समय सुरक्षा के बारे में।
ये एनेक्सर बात करता है स्कूल में विद्यार्थियों के प्रति हिंसा तथा सभी प्रकार के दुर्व्यवहारों से संरक्षण के बारे में। तो ये थी हमारी चर्चा किशोर किशोरी सशक्तिकरण गतिविधियों के बारे में। आइए अब हम चर्चा करते हैं किशोरी शैक्षिक उत्सव के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक सूची दी गई है जिसमें कि आपको संभावित कार्यक्रम की तिथि बताई गई है, साथ ही में सहभागिताओं के बारे में बताया गया है और उनके गतिविधियों के स्तर के बारे में बताया गया है। सबसे पहले जान लेते हैं कि जिला और ब्लॉक के विद्यालयों का क्या दायित्व है। जिला और ब्लॉक के विद्यालय बच्चों को किशोरी शैक्षिक उत्सव मेले के बारे में अवगत कराएँगे। जो भी इच्छुक बालिकाएँ होंगी वो एक अकेला प्रेजेंटेशन कर सकती है, सिंगल हैंडेडली प्रेजेंटेशन कर सकती हैं, और अगर ग्रुप प्रेजेंटेशन करना है तो उसमें छात्र और छात्राएँ दोनों एक साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बच्चे अपने प्रेजेंटेशंस, मॉडल गतिविधियों की पूरी तैयारी कर सकते हैं। तो विद्यार्थी लेवल पर विद्यार्थी अपने मॉडल और गतिविधि की संपूर्ण तैयारी करके उसको स्टॉल्स के माध्यम से प्रेजेंट कर सकते हैं। सीआरसी पीईओ के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर सीआरसी के स्तर पर एक कमेटी को चुना जाएगा जो कि सारी प्रस्तुतियों को समीक्षा करेंगी। साथ ही में हर जोन पर, जैसे कि प्रथम जोन जो हमारा होगा उसमें हिंदी और इंग्लिश होंगे, दूसरे जोन पर हमारे पास विज्ञान और गणित होंगे और तीसरे जोन पर हमारे पास सामाजिक विज्ञान साथ ही में पर्यावरण के बारे में होगा। यहाँ पर प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी से तीनों जोन के अंतर्गत जो भी भाग लेने वाले छात्र छात्राएँ हैं उनको प्रोत्साहन पत्र दिया जाएगा। साथ ही में जो भी फर्स्ट बेस्ट प्रस्तुतियाँ होंगी उनको प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। यहाँ अगर हम ब्लॉक की बात करते हैं तो यहाँ पर सीआरसी से जो भी हमारे पास प्रथम प्रस्तुतियाँ आएँगी उनको ब्लॉक स्तर पर बनी हुई कमेटी समीक्षा करेगी और प्रत्येक तीनों जोन के अंतर्गत श्रेष्ठ तीन प्रस्तुतियाँ, बेस्ट तीन प्रस्तुतियों को चयन किया जाएगा और उनको जिले स्तर पर भेजा जाएगा। प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी में तीनों जोन के अंतर्गत प्रथम तीन प्रस्तुतियों को पुरस्कार और प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी में तीनों जोन के अंतर्गत प्रथम तीन प्रस्तुतियों को पुरस्कार भी दिया जाएगा, साथ ही में प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। जिले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ब्लॉक से आईवी सारी हमारी प्रस्तुतियों को देखा जाएगा, जो कमेटी जिला लेवल पर बनी हुई है वो इसकी समीक्षा करेंगी और यहाँ पर प्रथम तीनों प्रस्तुतियों को चयन करा जाएगा और राज्य स्तर पर भेजा जाएगा। प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी में तीनों जोन के अंतर्गत प्रथम तीन प्रस्तुतियों को पुरस्कार भी दिया जाएगा, साथ ही में प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। बात करते हैं राज्य के बारे में, तो राज्य को जिला स्तर से बेस्ट प्रेजेंटेशंस भेजे जाएँगे। उन बेस्ट प्रेजेंटेशन सभी जिला से जो भी प्राप्त श्रेष्ठ प्रस्तुतियों की समीक्षा करते हुए प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी में तीनों जोन से प्रथम तीन प्रस्तुतियों का चयन होएगा और उनको राज्य प्रारंभिक एवं माध्यमिक श्रेणी में से चिन्हित प्रस्तुतियों को अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस के उपलक्ष्य में समारोह में प्रदर्शित किया जाएगा। अब हम आगे देखेंगे यहाँ पर कुछ विशेष बातें कि जो भी सीआरसी है उनसे ये उम्मीद है कि विभिन्न नवचारों का प्रयोग करते हुए मॉडल और गतिविधि का प्रस्तुति तैयार करवाएँ। विद्यालय बच्चों को आवश्यक सामग्री ऊपर उपलब्ध करवाएँ जिससे कि वे अपना मॉडल का या गतिविधि का प्रेजेंटेशन काफी अच्छे से कर सके। साथ ही में तीनों जोन में विद्यार्थियों द्वारा तैयार प्रस्तुति को शैक्षिक मेले में स्टॉल के रूप में प्रदर्शित किया जाए। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि जो प्राथमिक श्रेणी है उसमें कौन-कौन से तीन जोन्स हैं। हमने डिस्कस किया था कि पहला जोन हमारा हिंदी और अंग्रेजी का होगा, दूसरा जोन हमारा गणित और विज्ञान का होगा और तीसरा जोन हमारा सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण से रिलेटेड होगा। ऐसे ही माध्यमिक श्रेणी और उच्च माध्यमिक श्रेणी में भी तीन जोन बनाए जाएँगे। जोन एक हिंदी, अंग्रेजी तथा दस्तावेजों पर समझ, गणित और विज्ञान दूसरी जोन के लिए होगा जिसमें स्कॉलरशिप और योजनाएँ होंगी, और तीसरी जोन सामाजिक विज्ञान एवं समसामयिक परिप्रेक्ष्य में career की तैयारी एवं बाल अधिकार सुरक्षा एवं फन एक्टिविटी पर आधारित होगा। नोट करने वाली बात यहाँ है कि जो भी गतिविधि यहाँ पर दी गई है उसके अंतर्गत विद्यार्थी किसी भी एक जोन में की गतिविधियों में भाग ले सकेंगे। आगे बढ़ते हुए हम यहाँ देखते हैं कि अगर सिंगल हैंडेडली प्रेजेंटेशन देना है तो वो सिर्फ बालिकाएँ दे सकती हैं, अगर सामूहिक प्रेजेंटेशन देना है तो छात्र छात्राएँ मिलकर दे सकते हैं। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो अपनी प्रेजेंटेशन पोस्टर के जरिए, मॉडल के जरिए, वीडियो के जरिए, फोटोग्राफ्स के जरिए, पजल्स और पहेलियों के जरिए, गेम्स के जरिए भी दे सकते हैं और इनको वो मॉडल और स्टॉल के निर्माण से प्रदर्शित भी कर सकते हैं। तथा प्रत्येक सीआरसी मॉडल और स्टॉल के निर्माण के लिए सारे विद्यालयों को एक मुश्त राशि प्रति सीआरसी क्षेत्र दिए जाने का प्रावधान है। यहाँ पर हम आगे बात करेंगे कि जो हमारे प्रारंभिक और माध्यमिक श्रेणी में तीन जोन में से सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रथम तीन प्रस्तुतियाँ हैं उनको चयन किया जाएगा हर स्तर पे, जैसा हमने पीछे सूची में देखा था, सीआरसी स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर और जिला स्तर पर, और जिला उसको भेज देगा हमारे राज्य स्तर पर जहां पे वो अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस के प्रोग्राम में प्रदर्शित की जाएँगी। निर्णायक समिति का गठन किया जाएगा और जो भी हमारी श्रेष्ठ प्रस्तुतियाँ हैं उनको इन मूल्यांकन बिंदुओं के अकॉर्डिंग चयनित किया जाएगा। स्टॉल की थीम और अवधारणा की स्पष्टता के लिए 50 अंक दिया जाएगा, प्रस्तुतिकरण के लिए 20 अंक दिए जाएँगे, नवाचारी का प्रयोग करने के लिए 20 अंक, तकनीक का उपयोग करने के लिए 10 अंक और ये सारे अंक मिलाकर हमारा पूरा 100 अंक बनते हैं।
तो यहाँ अब हम बात करते हैं उत्सव के आयोजन का प्रचार प्रसार के बारे में। तो ये प्रचार प्रसार आपके व्हाट्सएप ग्रुप से, बैनर से, फ्लेक्स शीट से, स्थानीय समाचार पत्र के ज़रिए से किया जा सकता है। बच्चों की प्रस्तुतियों को विद्यालय के ब्लॉक पे और जिला के स्तर पर पूरी प्रक्रिया का एक वीडियो बनाकर और बिना इस वीडियो के साथ किसी प्रकार की छेड़छाड़ किए उसको परिषद कार्यालय को प्रेषित किया जाना है। यहाँ हम देख सकते हैं कि जो भी श्रेष्ठ प्रथम तीन प्रस्तुतियाँ होंगी उनको पुरस्कार भी दिया जाएगा, साथ ही में उनको प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्रथम पुरस्कार एवं प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा, जो कि कक्षा श्रेणी छठी से आठवीं के लिए होगा पांच सौ रुपए का। द्वितीय पुरस्कार एवं प्रशस्ति पत्र होगा जो कि जिसमें उनको तीन सौ रुपए की राशि मिलेगी। तृतीय पुरस्कार होगा दो सौ रुपए का, जिसमें साथ में उनको प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। ये बात हुई हमारी कक्षा छठी से आठवीं के लिए। अब हम बात करते हैं कक्षा नवीं से बारहवीं के लिए, जहां पर प्रथम पुरस्कार दिया जाएगा पांच सौ रुपए का, द्वितीय पुरस्कार दिया जाएगा तीन सौ रुपए का और तृतीय पुरस्कार दिया जाएगा दो सौ रुपए का और इन तीनों प्रस्तुतियों को प्रशस्ति पत्र भी साथ में दिया जाएगा। नोट करने वाली बात यहाँ ये है कि प्रति ब्लॉक कुल नौ हजार रुपए की राशि प्रारंभिक शिक्षा से तीनों कैटेगरी में पुरस्कार राशि छह हजार रुपए उपरोक्त तालिका अनुसार एवं तीन हजार रुपए की राशि उत्सव आयोजन हेतु, जिसमें आयोजन संबंधी व्यवस्थाएं, सर्टिफिकेट इत्यादि हेतु जारी की जा रही है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे राष्ट्रीय बालिका दिवस का आयोजन 24 जनवरी 2024 को दो स्तर पर कराया जाएगा, विद्यालय स्तर पर और जिला स्तर पर। विद्यालय स्तर पर यह आयोजन एकदम गैर वित्तीय होगा तथा इसकी समय सीमा एक घंटा होगी। बात करें अगर हम जिला स्तर की, तो जिला स्तर पर यह आयोजन वित्तीय होगा और इसकी समय सीमा तीन घंटा अधिकतम होगी। बात करते हैं यहाँ पर कि विद्यालय के स्तर पर समारोह के आयोजन में आप क्या-क्या गतिविधियां कर सकते हैं। नाट्य मंचन कर सकते हैं, बालिकाओं का शिक्षण कर सकते हैं, जेंडर समानताओं के बारे में कहानियां सुना सकते हैं और मीना की कहानियां भी आप यहाँ पर सुना सकते हैं। साथ ही में प्रेरणादायी महिलाओं के रोल मॉडल पर चर्चा की जा सकती है, मीना के गीत सुनाए जा सकते हैं, प्रेरणा गीत सुनाए जा सकते हैं और कविता और कहानियां सुनाई जा सकती हैं। साथ ही में सामाजिक एवं राष्ट्रीय सरोकार संबंधित नृत्य भी हो सकता है और आत्मरक्षा प्रशिक्षण का प्रदर्शन भी किया जा सकता है। यहाँ बात करते हैं कि हर जिले पर कितनी बालिकाएं हमारे यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाएंगी, तो कुल मिलाकर 100 बालिकाएं भाग ले सकती हैं।
कक्षा आठवीं, दसवीं, बारहवीं में प्रथम एवं द्वितीय आदि स्थान प्राप्त करने वाली जिले पर कुल हमारी 20 बालिकाएं होंगी। ब्लॉक से भिन्न खेलों में प्रारंभिक एवं माध्यमिक में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली जिले पर कुल हमारी 15 बालिकाएं होंगी। विभिन्न ब्लॉक से मीना राजू गार्गी मंच के प्रभावी संचलन वाले विद्यालयों से कुल हमारी 20 बालिकाएं होंगी। साथ ही में ब्लॉक से आत्मरक्षा प्रशिक्षण में बेहतर प्रदर्शन करने वाली यहाँ पर हमारी 10 बालिकाएं भाग ले सकती हैं तथा विभिन्न कौशल प्रतिभा रखने वाली बालिकाएं जैसे कि पेंटिंग है, थिएटर है, फोटोग्राफी है, लोकगीत है आदि में 15 बालिकाएं भाग ले सकती हैं तथा केजीबीवी से प्रतिभावान बालिकाएं हमारी यहाँ पर 20 बालिकाएं होंगी, जो कि कुल मिलाकर हमारे यहाँ पर 100 बालिकाएं प्रस्तुति देने के लिए भाग ले सकेंगी। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं शिक्षक शिक्षिकाओं के बारे में, तो जो भी हमारे मीना राजू गार्गी मंच के प्रभावी और अनुकरणीय संचालन करने वाले शिक्षक शिक्षिकाएं होंगे वो कुल 10 होंगे। यहाँ पर आत्मरक्षा प्रशिक्षण में अनुकरणीय उदाहरण प्रस्तुत करने वाले शिक्षक शिक्षिकाएं कुल 5 होंगे। साथ ही में विभिन्न नवचारों से बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने वाले शिक्षक शिक्षिकाएं कुल 5 होंगी तथा आउट ऑफ स्कूल बालिकाओं को विद्यालय से जोड़ने में सक्रिय सहभागिता देने वाले कुल 5 शिक्षक शिक्षिकाएं होंगी और कुल मिलाकर हमारे पास 25 शिक्षक शिक्षिकाएं हमारे प्रत्येक जिले पर कुल 25 जेंडर चैंपियन शिक्षक शिक्षिकाएं भाग ले सकेंगे। यह है हमारा यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट। विद्यालय इसे भरकर जितना भी उनका व्यय हुआ है उसको इसमें भरकर हमारे ब्लॉक लेवल तक भेजे। ब्लॉक लेवल वाले अपनी यूसी जिला को प्रेषित करवाए और जिला यूसी को परिषद कार्यालय को प्रेषित करवाए। तो ये था हमारा किशोरी शैक्षिक उत्सव।